कि नमस्कार एक बार फिर केचिन कॉर्णर में आपका स्वागत है आज मैं आप कोटिंग करते हैं यह हम दो हिस्से चॉक्रेट के रखते हैं और एक हिस्सा क्रीम कर रखते हैं तब हम उसको बनाते हैं और उसे ही कोटिंग की जाती है एक होता है जब हम उस कोटिंग के बाद में उसके उपर से डालने के लिप करते हैं तो फड़ा लिक्विट करते हैं और यही जो सेकंड टैक का गनाश होता है वही डोनट्स में भी यूज होता है तो उसमें हम एकुल कुएंटिटी रखते हैं दोनों की क्रीम की भी और चॉक चॉकलेट की भी खाती में किस तरह से आपको गनाश बनाना है और उसमें कितनी चीजों का ध्यान रखना है क्योंकि चॉकलेट बहुती के साथ बनाई जाती है पड़ी ध्यान से जाती है एक भी गरवड करी और चॉकलेट बिकड़ी लेकिन रेसिपी देखने से पहले प्रवक्त मेलते है जिनका मैंने नाम किता डिया हुआ है मैंने मौड कफ़े को इस तरहसे चाकु से में को क्रश् कर रहे हूं और मैंने क्रशकर करें फॉचीछ म nesm2 बंद रिया जिसको में ए बोल में ढलिया अब देड़ कप चॉकलेट है तो इसमें हमें हमें इसका हाफ म flesh दो पो और 1 4th cup, मैं क्रीम लोंगी, यह मैंने अमुल की fresh cream यूज करीए, कई तरह के cream मार्केट में मिलती है, वो आपको इसी भी यूज कर सकते हैं, हैवी क्रीम हमें यूज करनी है, अगर रिच यह ट्रॉपोलाइट की भी हैवी क्रीम आपको मिलती है मार्केट में ता आप इसको य इसको स्टाल बानाश बनाने के लिए हम डाबल sub कर रहे हैं तरह स्टं मैंने नहीust के ला ले California प्रण complaint प्रम हो रहा है उसकी हीट से यी चॉकलेट पि घल जाएगी इंहल जाएंगा को सबसे असान तरीका है却 T तो भी बनाने में थोड़ा साब तक लगते भी हैं कि यहां मगतों कर दि сможолн ों कि यहां हमें सामनें और आप माइक होता है तो 10-10 से कंड के दिए डारम करें को कि एक लब से सीधे आधा मिनित में पूरां नहीं तो वह जल जाएगी और जल गई तो आपके चॉक्रेट बेकार हो जाएगी मैंने आपको पहले ही बता है चॉक्रेट बहुत डेलिकेट होती है आप देखिए मेरा ये पिघल के गराश बनके तयार है इसको मैं क्लिंग रैप से रैप करके रख तूंगी ठंडा होने के लिए इसको मैंने पूरा आप देखिए हैं बोल के उपर से ने इसको रैप किया है बलकि अंदर इसको फिल्म को मैंने अंदर की तरफ करके इसको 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 पर सेट किया है क्योंकि अगर हम ऊपर से कर देते हैं तोई इसमें इसकी हीट से पानी की डॉपलेट्स वन जाती है और जो कि पानी की डॉपलेट्स इसको गराश को खरार कर देती है not양 मेन की और इसको फिलम को लगाएं या फिर इसको थोड़ी 25 खळाने देन और बाद में इसे ढखे, जगी ठंडा हो जाए, इसको हम रूम टैंपरेचर पर ही छोड़ देते हैं पूरी रात, और इस तरह से हमारा 24 गंटे में गनाश बन जाता है, यही गनाश हम चॉकलेट केक की लेरिंग के लिए यूज करते हैं, तुफल बनाने में हम उसको यूज क क्रीम का रखा था, इसको हम लेरिंग के लिए यूज करते हैं, लेर के बीच में और इसकी उपर की क्रमबल कोटिंग के लिए, क्रम कोटिंग जिसे कहते हैं, यह देखे, इस तरह से क्रम कोटिंग कर देते हैं, और इसके बाद इसे हम फ्रिज में रख देते हैं, रेफ्रि इसको हम कहते हैं 1-1 किरेशय वाला कनाश इसी से हम आइसिंग करते हैं और इसी से हम सेकंड कवरिंग केक की करते हैं हाँ, अगर मुझे ये डोनट्स में यूज करना है तब मैं इसको इस तरह से विप नहीं करूँगी यहां विपिंग मैंने करिए क्योंकि मुझे यह केक के ऊपर आइसिंग करने के लिए यूज करना था तो इसलिए मैंने इसको विप किया देखे इस तरह से हम केक के ऊपर जो सेकंड कवरिंग हम करते हैं उसकी उसके लिए इसको यूज करते हैं और इसी गनाश को हम पाइपि यूजल यूज़ करके हम इसकी पाइपिंग बैग में भी यूज़ करते हैं लेकि उससे पहले में आपको यह दिखाऊंगे कि कैसे हम वाइट चॉकलेट से भी गनाश बनाते हैं यह मैंने चॉप्ड चॉकलेट ली थोड़ी सी मुझे थोड़ा सा डिजाइन बनाना था चॉ मैंने टू टेबल स्पून इसमें क्रीम यूज़ करिये और यह मैंने क्रीम को बहुत तेज गरम कर लिया था ताकि जब वो चॉप्ड चॉकलेट के अंदर डाल हूँ तो वो चॉकलेट अपने आप उसकी गर्मी से पिगल जाए यह देखिए अच्छी तरह से यह पिगल ग जब हम कोई भी केक ऐसा यूज़ कलर फूल केक बनाते हैं तब हम इसी तरह से गर्णाश कलर फुल तैयार करते हैं और उसके ओपर डालते हैं अच्छा अब हमें थर्द टाइप का गर्णाश बनाना है जिसकी हम उपर से पोर-इंग करते हैं केक के ओपर जिससे गलेज आत तो इसमें मैंने लिया है इसमें one portion चॉकलेट का है और three portion cream का यूज किया है hot cream थी मैंने उस पर डाली तो जिससे वो सारा पिगल गया एक दम से और इसमें मैंने एक चम्मच बटर का भी डाल दिया है बटर से क्या होता है एक shining आ जाती है आप चाहें तो डालें चाहें तो ना डालें बस एक glaze लाने के लिए हम इसमें बटर का यूज करते हैं इसका जो लुक है वो और अच्छा हो जाता है और इस थर्ड टाइप के गनाश को हम यूज करते हैं के के ऊपर पोरिंग करने में या इसका जब ग्लेज वाला हमें baskets वाला हमें बनाना होता है चॉक्लेट केक गन्ाश वाला तब हम इसका यूज करते हैं थर्ड गवरिंग के लिए तो इस तरह से मैंने ये गनाश मना लिया है इसको अब हमें जो मैंने फ्रिज में रख दिया था सेकंड कोटिंग के बाद में जब मैंने फ्रिज में रखा था इसके उपर ही अब में यह थर्ड कोटिंग के लिए इसको इसके उपर पोर कर दूँगी कि हमें इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि यह जो गनाश है यह बिल्कुल नॉर्मल टैंपरिचर के उपर होना चाहिए नॉर्मल से ठंडा ही होना चाहिए क्योंकि अगा थोड़ा सा भी गरम हुआ तो जो हमने इसके केक की सेकेंड लेरिंग करी थी कोटिंग करी थी वह पिखल जाएगी इसके उपर पोर करने इस बात का बहुत यहान रखे इस तरह से हम इसको इसके उपर गनाश को स्प्रेड कर देते हैं कई वार हम इसको कॉन में भरके साइट साइट में भी डाल सकते हैं इस तरह से हमने इसकी कवरिंग कर दी थर्ड थर्ड कोटिंग जो है वह मैंने इसकी इस तरह से करीब तो इस तरह से मैंने आपको बता दे कि तीन टाइप से हमारे गनाश बनते हैं अब मैं इसके उपर जो मैंने कलरफुल गनाश बनाया था उससे थोड़ा सा डिजाइन बना दूँगी ताकि वह अच्छा सा लग जाए आपको इसके साथ सद्ध चॉकलेट करा est करके दिखा दिखा दिया कि किस तरह से चॉकलेट केक को हम डेकोरेट करते हैं मांदाश के साथ तो यह तरह से आप पौड़ा सा कलर अब piping bag में मैंने यह 1-1 की ratio वाला गनाश भरके और अब मैं इसका decoration में कर रही हूं नोजल के थो इसमें एक star nozzle लगा के मैंने इसका decoration करनी शुरू कर रखे देखिए आप इस तरह से हम इसको इसके पहले नीचे कवर कर देते हैं इस तरह से decorate कर देते हैं और थोड़ी सी अब इसके ऊपर हम decoration करेंगे जैसे इसके neatness design सुनदा सा लग जाए देखिए इस तरह से मिसको star nozzle का use करके मैंने इसको decorate कर दिया और यह मैंने वही गनाश यूज किया था इसको विप कर दिया था एक ही मैंने रोज बनाया है और रोज बनाने के लिए अलग से नुझ रूस होती है विप countryman eclis से मैंने यह बनाया है अ अ कि से से को अड़ पर रख दूंगे इस तरह से हमारा he trouble के तढ़ अ कैसा लग आपको यह for주고 के और कैसा लगी मेर्य यह video अगर अगर आपको यह पसंद आई हूँ तो इसको लाइक और सब्सक्राइब जरू करें हाँ अगर कोई परेली प्रॉबलम हो तो आप मुस्ते पूछ सकते हैं थैंक यू